नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको कान में सोना पहनने के ज्योतिषीय और वैज्ञानिक तर्क बताएंगे, जिसके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे। साथ ही वीडियो के अंत में यह भी बताएंगे कि ऐसी कौन सी धातु है जिसे कान में गलती से भी नहीं पहनना चाहिए।
मैं जितेंद्र शर्मा आज आपको बताने जा रहा हूं कि कानों में सोना पहनने के ज्योतिष के आधार पर क्या-क्या फ़ायदे हैं और अगर हम उनका वैज्ञानिक आंकलन करें तो हमें उसका क्या बेनिफिट मिलेगा, एक्वा प्रेशर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हमें उसका क्या लाभ प्राप्त होगा। दोस्तों, कानों में सोना राजस्थान के अंदर, हरियाणा के अंदर, हिमाचल के अंदर, पंजाब के अंदर जो लोग आते हैं या जो लोग पंजाब से या इन स्टेटों से हैं उनको पता होगा, हमारे बाप दादा के समय से कानों में सोना पहना जाता है। हमारे जितने भी मेल और फीमेल हैं दोनों ही कानों में सोना पहनते रहे हैं। कानों में सोना आभूषण, आभूषण के तौर पे भी पहना जाता है और कानों में सोना वैज्ञानिक आधार पर भी पहना जाता है और ज्योतिष आधार पर भी पहना जाता है। जितने भी मेल हैं वो कानों में सोना पहनते थे। हमारे बाप दादा ने पहन, हमने अक्सर देखा है उनको पहने हुए। क्या कारण है? आप देखेंगे कि जितने भी लोगों के कानों में सोना होता है उनका केतु महाराज का फल हमेशा उच्च हो जाता है। दोस्तों, जब केतु महाराज की कृपा होती है ना, तो जितने भी केतु के साथ संबंधित रोग हैं, चाहे वो रोग नाभि से नीचे किसी भी प्रकार का रोग है, वो भी ठीक होगा। इसके अलावा केतु के साथ किडनियों का संबंध भी है, घुटनों का संबंध भी है, पैरों की दर्द का संबंध भी है, केतु के साथ हमारी औलाद का संबंध भी है। जो नर औलाद हम लोग गिनते हैं, लड़का जिसको गिनते हैं, उसका संबंध भी केतु के साथ है। ये सब चीज़ों के ऊपर केतु महाराज की कृपा हो जाती है जब हम लोग केतु कानों को बोलते हैं, जब इसके ऊपर हम लोग गुरु की, गुरु का आशीर्वाद देते हैं, यानी कि सोने को, सोने को क्योंकि बृहस्पति के साथ जोड़ा जाता है, सोना धातु बृहस्पति के साथ जुड़ी होने की वजह से जब हम कानों में सोना पहनते हैं तो हम लोग इसको गुरु का आशीर्वाद केतु को देते हैं। अब इसका ज्योतिष आधार ये है, ये तो बताया ज्योतिष के आधार पर। अगर हमें, हम लोग अगर थोड़ा सा पीछे स्मरण करें, हम सब लोगों ने अपनी क्लास में के अंदर टीचर के कहने पर, अपने गुरु के कहने पर हमने अपने कान भी पकड़े हैं। दोस्तों, कान खींचने से क्या होता था, उसका भी संबंध लगभग सेम ही है। जब हम कान खींचते हैं तो जो हमारी नसें हैं, जो दिमाग में भी जाती है और दिल में भी जाती हैं, वो सक्रिय हो जाती है। उसके अंदर उसकी जब खिंचावट आने से हम लोगों की याददाश्त तेज होती है। इसी वजह से हमारे टीचर हमारा कान पकड़वाते थे और कोई वजह नहीं थी। तीसरा कारण एक्वाप्रेशर का है, सोने की पिन के अंदर जो गर्मी होती है, क्योंकि सोने की धातु, सोना धातु, उसकी जो तासीर है वो गर्म गिनी गई है। जब हम लोग कानों के अंदर उसको पहनते हैं तो उसकी ऊर्जा से, उसकी गर्मी से हमारे नसों को, हमारे हार्ट को मजबूती मिलती है।
अभी आपने कान में सोना पहनने के फायदे जाने, लेकिन अब सोचने वाली बात यह है कि ज्यादातर महिलाएं तो कान में सोना पहनती हैं, तो उन्हें क्यों परेशानी का सामना करना पड़ता है? चलिए इस बारे में एक्सपर्ट से जानते हैं।
दोस्तों, जो आभूषण के तौर पर सोना पहना जाता है उसका ज्योतिष के आधार पर फायदा नहीं होता, क्योंकि वो खोखला होता है या उसको आभूषण का रूप दिया जाता है। लेकिन अगर ज्योतिष के आधार पर पहना जाए तो जो मेरे भाई बंधु हैं वो कानों में सोना, सॉलिड सोना पहने। जो मेरी माताएं बहनें हैं, जो मेरी बच्चियां हैं, छोटी-छोटी बच्चियां हैं, वो सॉलिड सोना पहन सकती हैं। लेकिन जिनको केतु के साथ जो बता, बातें बताई गई हैं इस वीडियो में, अगर प्रॉब्लम आ रही है तो वो कानों में तीन जगह सोना पहनने, तो उनको ज्योतिष आधार पर बृहस्पति महाराज का आशीर्वाद मिलेगा और उनको केतु से संबंधित प्रॉब्लम्स को ठीक होगा।
चलिए अब आपको उस धातु के बारे में बताते हैं जिसे कानों में गलती से भी नहीं पहनना चाहिए।
कि कुछ लोग कानों में चांदी पहनते हैं। मेरी हाथ जोड़कर एक विनती है कि चांदी।